C.I.E.T. and C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का सोलवा पाठ खेल खेल में गली में सभी बच्चे स्चापू खेल रहे थे अवंतिका भी अपनी बहन नंदिता के साथ वहीं खेल रही थी पर नंदिता को ठीक से खेलना नहीं आ रहा था अवंतिका ने कहा अरे नंदिता सुनू ठीक से समझ लो ठिप्पी को पहले खाने में डालो फिर ठिप्पी वाले खाने को छोड़ कर बाकी खानों में एक पैर से छलांग लगाओ लाइन पर पैर रखोगी तो खेल से बाहर आखरी खाने में उचल कर वापस घूमो वापसी में ठिप्पी जरूर उठा कर लाना याद रहे चार पांच और साथ आठ खाने में ही दो पाउं रख सकते हैं अब दूसरे खाने में ठिप्पी डालो इसी तरह सभी खानों में बारी बारी ठिप्पी डाल कर देखो बच्चे फिर से खेल में लग गए चाची बहुत देर से उन्हें खेलते हुए देख रही थी उनका भी खेलने का मन कर रहा था जब उनसे रुका नहीं गया तो वे बोल पणी बच्चों मैं भी तुमारे साथ टापू खेलू ये सुनकर सब हंसने लगे अवन्तिका बोली चाची आप खेलेंगी चाची बोली तुम सोचती हो मुझे इस टापू खेलना नहीं आता अरे तुमारी उम्र में तो हम कितने ही खेल खेलते थे नन्दिता बोली कौन-कौन से खेल चाची चाची ने कहा एक टांक से दोड़ना छुपन छुपाई उच मांगी नीच गिट्टे और न जाने क्या-क्या और कबड़ी में तो हमारी टीम दस गाउं में सबसे आगे थी रज़त ने कहा चाची आपको खेलने का इतना समय कहां से मिलता था हमें तो खेलने के लिए समय ही नहीं मिलता चाची ने कहा तुम्हें टीवी देखने से फुरसत मिले तब न नन्दिता बोली चाची क्या चाचा भी ये सब खेल खेलते थे चाची बोली पूछो मत तुम्हारे चाचा बताते हैं कि वे सारा दिन गिल्ली, डंडा, कंचे, अश्टा, चंगापे, पिठ्थू और ना जानी क्या-क्या खेलते रहते थे पतंग के चक्कर में खाना तक भूल जाते थे नंदिता ने कहा आओ खेलो न जाची बच्चों के साथ खेलने लगी अभी कुछी धेर खेल पाए थे कि बारिश आ गई सब बच्चे ओफ ओ चाची बोली, चलो हमारे घर चलो, अंदर चल कर खेलते हैं ये सुनकर सब बच्चे खोश हो गए सब बच्चे बोले चलो चलो चाची की घर चल कर खेलते हैं सब बच्चे चाची की घर आ गए अंदर चाचा और भुवा शतरंज खेल रहे थे अवंतिका बोली चाची क्या खेलें रजट ने कहा चाची घर-घर खेलते हैं कुछ बच्चे बोले हाँ हाँ घर घर का खेल खेलते हैं रजत बोला अगर गुडिया होती तो हम गुडिया से खेलते चाची बोली गुडिया चाहिए अभी बना लेते हैं गुडिया चाची ने एक पुराना कपड़ा लिया और बच्चों ने चाची की मदद से गुडिया बना ली कुछ बच्चे गिट्टे खेलना चाहते थे और कुछ अश्टा चंगा पे सब अपने अपने समू बना कर खेलने लगे पाठ में जिन जिन खेलों के नाम आये हैं उनके नाम तालिका में लिखो इन में से जो खेल घर के अंदर खेले जाते हैं उनके सामने घर का निशान बनाओ और घर के बाहर खेले जाने वाले खेल के सामने पेड का निशान बनाओ खेल के सामने खिलारियों की संख्या लिखना भी मत भूलना खेल की खेलने में अगर कुछ चीजों की जरूरत होती है तो उनके भी नाम लिखो जैसे पाठ में आए खेलों का नाम, फिर उसके आगे निशान, घर का या तुपेड का फिर उसमें कितने खिलाडी और उसके बाद इस खेल में किन-किन चीजों की जरूरत होती है इस तरह से तालिका बनाओ क्या तुम स्चापू से मिलता जुलता कोई और खेल खेलते हो इस खेल का क्या नाम है खेल को खेलने के लिए जमीन पर जो आकृती बनाते हो उसे भी बनाओ तुम परिवार में किस के साथ क्या खेलते हो इसके लिए एक तालिका बनाओ पहले लिखो परिवार के सदस्य का नाम और उसके सामने खेल का नाम क्या तुम अपने इलाकी के किसी मशहूर खिलाड़ी का नाम जानते हो? यदि हाँ तो उसका नाम और वो किस खेल से जुड़ा है वो भी लिखो तुम गेंद से खेले जाने वाले कितने खेल जानते हो? उसकी सूची बनाओ क्या तुमने सानिया मिर्जा का नाम सुना है? वे भी गेंद से ही एक खेल खेलती हैं पता करो और लिखो कौन सा खेल? तुमें कौन-कौन सा खेल सबसे ज़्यादा पसंद है? अपने घर या आसपास के किसी बड़े व्यक्ति से पता करो जब वे चोटे बच्चे थे तब वे क्या-क्या खेल केलते थे यहां कुछ पहेलियां दी गई हैं और कुछ चितर दिये गए हैं पहेली को चितर के साथ जोड़कर खेल का नाम लिखना है चितर हैं, कुछ गोटियां हैं जैसे राजा, रानी और वजीर एक पतंग है जो अपनी डोर के साथ है एक गेंद है, एक सीड़ी है, एक साप है, कुछ कंचे है लूडो वाली एक गोटी भी है, कुछ ताश के पत्ते हैं अब सुनो पहेलियां साप काटे तो नीचे आऊं, सीड़ी मिले तो जट चर जाऊं दूसरी पहेली है, रंग बिरंगी काच की गोली, साध निशाना जीती भोली अगली पहेली है, बांध गले में सूत, बिना पंक में उड़ जाऊं अगली पहेली, बेगम बादशाह इकका गोलाम, बावन पत्तों के खेल का नाम अगली पहेली है, लगालो तुम चौके छक्के, बना लोगे सौरन पक्के इस खेल का नाम बताओ अगली पहेली है, राजा, रानी, वजीर, सिपाही, सबकी आपस में हुई लड़ाई अब बताओ, खेलनी के अलावा तुम क्या-क्या करते हो? यहां पर कुछ काम दिये गए हैं, जैसे पढ़ना, सिलाई कढ़ाई करना, नाचना, गपशप करना, पेड़ पौधों की देखभाल, डाक टिकट इकठे करना तुम्हारे परिवार की लोग, इन में से जो काम करते हैं, उसका चितर बना कर उसमें रंग भरो, साथ ही, यदि वे कुछ और काम भी करते हैं, तो उसका भी चितर बनाओ खेल खेल में, अभी आप सुन रहे थे, कक्षा 3 की पाठे पुस्तक, हमारे आसपास का ये पाठ, प्रस्तुती, C I E T, N C E R T, नई दिल्ली, भारत